नमस्कार दोस्तों, आज गेम के अंदर एक नोटिस आया है, ये वाला। इसमें लिखा है, तकनीकी कारणों की वजह से दिसंबर 2019 के बाद बने हुए सभी मिनी क्लिप अकाउंट 5 अप्रैल 2024 10 ए एम जी एम टी के बाद गेम में लॉगिन नहीं कर पाएंगे। कृपया अपने अकाउंट को आगे चलाने के लिए दिए गए टाइम से पहले गूगल प्ले या एफ बी से कनेक्ट कर लें या फिर हमेशा के लिए भूल जाएं। दोस्तों, इस मैसेज का बहुत बड़ा मतलब है, इसी मतलब को आगे हम डिस्कस करेंगे। पहले ये समझ लेते हैं कि 10 ए एम जी एम टी का मतलब होता है इंडियन टाइम के हिसाब से दोपहर तीन बजकर तीस मिनट, मतलब 5 अप्रैल को दोपहर साढ़े तीन बजे के बाद आपका इलीगल मिनी क्लिप अकाउंट बंद हो जाएगा। अब इस मैसेज के आने के बाद प्लेयर्स में अफरा तफरी मची हुई है। मिनी क्लिप आईडी वालों के दिल में धुकधुकी चालू हो गई है और हैकर्स की पैंट गीली और पीली होना शुरू हो गई है। जो पुराने players mini clip ID use कर रहे हैं उनके दिल को तसल्ली बाद में दूंगा, पहले हैकर्स की बैंड बजा लेते हैं। हैकर्स जो होते हैं ना, वो सीरीज में सैकड़ों मिनी क्लिप आईडी बनाकर रखते हैं। अब जो सैकड़ों की तादाद में ऐसी आईडीज़ बनी हैं उनको जीमेल या एफबी से कनेक्ट करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि ये दोनों ही प्लेटफॉर्म जो हैं वो आपका मोबाइल नंबर मांगते हैं। मिनी क्लिप को आसानी से गूगल प्ले कर नहीं सकते, एफबी में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन एफबी का सिक्योरिटी फीचर इतना ज़्यादा मजबूत है कि वो आपका मोबाइल नंबर ज़रूर ज़रूर मांगते हैं और एक नंबर से सिर्फ एक ही एफबी अकाउंट बना सकते हैं। दूसरी तरफ 8 Ball Pool गेम में अगर आपकी एफबी वाली आईडी एक बार बैन हुई तो समझ लो उसमें अगले 3 साल तक आप कोई भी 8 Ball Pool की आईडी कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर कहें तो 5 अप्रैल की शाम से गेम में हैकर्स की गिनती नाम मात्र को 4 या 5% के आसपास ही रह जाएगी और उन्हें भी जल्दी ही बैन करके गटर में फेंक दिया जाएगा। अब आते हैं फेयर प्लेयर्स की तरफ। नहीं, उससे पहले उन घटिया दो कौड़ी के यूट्यूबर्स की भी बात कर लेते हैं जो यूट्यूब पर धकाधक एक एक दो दो घंटे के अंतर पर हैक ले लो हैक, एक लाइन दो लाइन चार लाइन वाला हैक, ऐसे करके वीडियो लगातार अपलोड करते जा रहे थे। आज ज़रा उनको सर्च करके देखिए, ऐसे सब चैनल मिट्टी में मिला दिए गए हैं। इन लोगों के ऊपर मिनी क्लिप ने कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं डाली है, इन लोगों के ऊपर सीधे मोटा वाला मोटा वाला हथियार यूज किया है, video take down strike. Video take down strike का मतलब होता है कि यूट्यूब सीधे उस वीडियो को डिलीट कर देगी, आगे चलने ही नहीं देगी। और लगातार 3 टेक डाउन स्ट्राइक का मतलब होता है आपका चैनल यूट्यूब ख़त्म कर देगा।
जिनके ऊपर तीन आई वो तो तुरंत तबाह हो गए, जिनके ऊपर एक या दो टेक डाउन स्ट्राइक आई हैं वो बेचारे, उनका बस हाल पूछो मत, उन लोगों ने फटाफट अपनी सारी वीडियोस बंद कर दी। अब आप इन लोगों के चैनल पर जाकर देखोगे तो किसी की एक वीडियो बची हुई है, किसी की दो वीडियो बची हुई है और कोई कोई चैनल पूरी तरह से साफ़ हो चुके हैं। इन लोगों की सफाई होना भी बहुत ज़रूरी थी। जितना हैक बेचने वाले जिम्मेदार नहीं थे, उससे ज़्यादा ये डेंगू के मच्छरों की तरह इस बीमारी को फैलाते जा रहे थे। बुराई देखने में कितनी भी अट्रैक्टिव क्यों ना लगे, एक ना एक दिन उसे मिटना ही पड़ता है। हाँ, तो अब बात करेंगे फेयर प्लेयर्स के दिल को तसल्ली देने के बारे में। इस नोटिस में जो दिसंबर 2019 डेट दी गई है, ये वही डेट है जब 8 Ball Pool में मिनी क्लिप अकाउंट बनने बंद हो गए थे और ये वाला इंटरफेस इतिहास बन गया। 2019 के बाद जितने भी मिनी क्लिप अकाउंट बने वो सब कोई ना कोई तिकड़म बिड़ाकर ही बने थे और इसीलिए वो सब अकाउंट्स नाजायज़ थे। अब ये जो नोटिस आया है ये मोस्टली उन्हीं अकाउंट्स में आया है जो 2019 के बाद जुगाड़ से बनाए गए हैं। जो अकाउंट 2019 से पहले के बने हुए हैं उन लोगों के पास कोई नोटिस नहीं आया है। मैं अपने पास ही एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये एक अकाउंट मैंने 2020 में जुगाड़ करके बनाया था और इसमें नोटिस आया हुआ है। और ये मेरा डायनेमिक राज वाला अकाउंट 2019 से पहले का बना हुआ है और आप देख सकते हैं इसमें कोई नोटिस नहीं आया है। तो जिनको नोटिस नहीं आया है वो अकाउंट सेफ़ हैं और जिनमें नोटिस आ गया है वो अपनी सोच लें क्या करना है। 2019 से पहले के अकाउंट वाले लोग अगर फिर भी डर रहे हों तो कोई डरने की बात नहीं है। ज़्यादा सेफ्टी के लिए आप अपने मिनी क्लिप अकाउंट को एफबी से कनेक्ट कर लें, आसानी से कनेक्ट हो जाता है और लाइफ टाइम के लिए सेफ़ हो जाएगा। जो लोग फेयर गेम खेलते हैं उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा एक आईडी होगी, दो आईडी होंगी, बहुत हो गई तो तीन आईडी होंगी। तो कोई बात नहीं, आप एक, दो या तीन एफ बी I D बना लें और उनसे अपनी मिनी क्लिप आईडी कनेक्ट कर लें। सोचना तो उनको है जो लोग बल्क में सौ आईडी बनाए बैठे हैं। इन लोगों को हैक लगाकर आईडी सेल भी करनी होती है, खुद भी खेलनी होती है और इन्हें पता है कि हर हफ्ता दस दिन बाद इन्हें एक नई आईडी की ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि हैक वाली आईडी हफ्ता दस दिन से ज़्यादा चलती नहीं है, बैन हो जाती है। तो अब ये लोग सोचेंगे कि इनको कैसे मैनेज करना है। फेयर गेम खेलने वालों के लिए कोई टेंशन नहीं है। उम्मीद है इस वीडियो से आपके मन के काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और एक आशा की किरण जगी होगी कि अब जल्दी ही गेम से हैकर चले जाएंगे। अगर आप फेयर गेमिंग के सपोर्टर हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।